हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TK NURSING ACADEMY पे। तो आज के इस छोटे से वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके ब्लड शुगर के बारे में। तो यहाँ पर जो है ब्लड शुगर के जो नॉर्मल लेवल है वो हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर जो है हम अलग-अलग blood sugar level है वो चेक करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर fasting blood sugar level. तो fasting blood sugar level की अगर हम बात करें तो इसको आप एफ बी एस भी बोलते हैं, जो कि नॉर्मल आपका 70 टू 99 एम जी पर डी एल तक आपकी नॉर्मल रेंज होती है। और उसके बाद में हम बात करें 100 टू 125 एम जी पर डी एल तक की इसकी जो रेंज है वो आपकी नॉर्मल में कंसीडर करी जाएगी, लेकिन ये प्री डायबिटिक भी आपकी जो है रेंज के अंदर कंसीडर करी जाती है। तो यहाँ पर जो है हम 125 तक नॉर्मल रेंज कंसीडर करते हैं, लेकिन आपको स्पेसिफिकली कोई पूछे तो 100 टू 125 is the pre diabetic range. उसके बाद में more than 126 M G per D L is the diabetic range, यानी आपकी जो है अगर आपसे आपके कोई ब्लड फास्टिंग शुगर चेक करता है तो वो 70 टू 99 तक आता है तो वो एकदम नॉर्मल है, एकदम परफेक्ट रेंज है। लेकिन जो 100 टू 125 है उसको भी हम नॉर्मल के अंदर कंसीडर करते हैं, और आपकी अबोव 126 एम जी पर डी एल आ जाए तो वो आपकी डायबिटीज को कंफर्मेशन करती है। उसके बाद में दूसरा है आपका पोस्ट प्रांडियल पीपीपी जिसको बोलते हैं, जो कि खाना खाने के हम 2 घंटे बाद में चेक करते हैं। तो जब आप खाना खाने के 2 घंटे बाद में आप चेक करते हो तब आपको अगर ब्लड ग्लूकोज लेवल है वो लेस देन 140 एम जी पर डी एल देखने को मिलता है तो वो आपका नॉर्मल कंसीडर किया जाता है। और 140 से 199 तक जो रेंज आती है वो आपकी जो है प्री डायबिटिक रेंज है, यानी हम 200 तक नॉर्मल कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर 140 से कम आते ही तो आपका जो आपका नॉर्मल रेंज होगा एकदम परफेक्ट रेंज है, और 140 टू 199 तक आपका प्री डायबिटिक रेंज होगा। और 200 से ज़्यादा अगर आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल आ रहा है तो वो यहाँ पर डायबिटीज को कंफर्म कर रहा है। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट यानी जीटीटी, जिसको आप ओजीटीटी भी बोलते हैं। ओजीटीटी भी आप इसी का दूसरा नाम है। तो इसमें भी आपकी सेम यही रेंज रहने वाली है। अगर 140 से कम आ रही है तो आपकी नॉर्मल के अंदर कंसिडर करी जाएगी। 140 टू 199 के अंदर जो रेंज है आपकी प्री डायबिटिक के अंदर आती है, और मोर देन 200 है आपकी जो है डायबिटिक रेंज कहलाती है। तो यहाँ पर जो है ओरल ग्लूकोज टेस्ट है, ये आपका आ, जो गेस्टेशनल डायबिटिक मेलाइटस है उसके अंदर चेक किया जाता है ओजीटीटी से, जो कि कंफर्मेशन टेस्ट है, ओजीटीटी के अकॉर्डिंग ही माना जाता है। और H B A one C है वो आपका बताती है, जिसके अंदर आपका हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन के ऊपर जो है आपका जो ए वन सी हीमोग्लोबिन के ऊपर कितना आपका ग्लूकोज बाइंड हुआ है वो आपको बताता है। तो यहाँ पर जो है आ, 3 महीने की 90 डेज की, अप टू 90 डेज की जो है आपको ब्लड शुगर है आपको हिस्ट्री बताता है, प्रीवियस हिस्ट्री बताता है, यानी 3 मंथ की जो है हिस्ट्री बताता है। एग्जाम में सीधा का सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितने टाइम की हिस्ट्री बताता है, तो अप टू 3 मंथ और अप टू 90 डेज, तो 90 दिन की जो है पूरी हिस्ट्री बता देगा, जिसकी अगर आपका लेवल 6% से कम आता है तो वो नॉर्मल के अंदर कंसीडर करा जाता है, वहीं 6 टू 7% आता है तो आपका प्री डायबिटिक रेंज के अंदर आता है, और लेस मोर देन सेवन परसेंट है वो आपका डायबिटीज को कंफर्म करता है। तो अगर किसी का जो आपका ये H B A one C अगर सेवन परसेंट से ज़्यादा है तो आप डायग्नोसिस हैं, आपको यानी यहाँ पर जो है डायबिटीज है। तो यहाँ पर जो है डायबिटिक टाइप टू का जो यहाँ पर जो है बेस्ट यही माना जाता है। तो यहाँ पर जो है इसके अंदर क्या होता है, H B A one C के अंदर जैसा कि मैंने बताया तो ग्लाइकोसाइटेड एच बी यानी जो ये मॉलिक्यूल है हीमोग्लोबिन है वो बाइंड होता है ग्लूकोज के साथ में। तो यहाँ पर इसकी तर, इसकी वजह से हमें जो है ये हिस्ट्री मिलती है। तो यहाँ पर ये चीजें आपको जो है याद रखना है, एग्जाम में बार बार पूछी जाती है। ओजीटीटी के बारे में और थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। ओजीटीटी में क्या करते हैं, पहले हम फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज चेक करते हैं, उसके बाद में है हम यहाँ पर जो है सेवेंटी फाइव ग्राम ग्लूकोज है वो ऑरली देते हैं और हर आधे घंटे में जो शुगर चेक करते हैं उसके बाद में, और जो लास्ट की आफ्टर टू आवर वाली जो आपकी शुगर लेवल है, आफ्टर टू आवर वाली शुगर लेवल है वो इंपॉर्टेंट होती है। अगर उसकी रेंज 140 से कम आती है तो नॉर्मल है, 140 टू 199 आती है तो आपकी प्री डायबिटिक रेंज हो जाएगी, और 200 से ज्यादा देखने को मिली तो ये कंफर्म करता है आपकी डायबिटीज को। तो थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही।